हेलो मेरे प्यारे किसान साथियों, Dream Agriculture में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि इस प्लास्टिक की रस्सी की सहायता से हम हॉरिजॉन्टल मचान यानी कि जो छतनुमा मचान होता है, दोस्तों कुछ इस प्रकार से ये आप वीडियो में देख सकते हैं, इसकी बंधाई कैसे करते हैं आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा और साथ में यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों ये देखिए, तार बांस की सहायता से और इस प्लास्टिक की रस्सी की सहायता से हम ये हॉरिजॉन्टल मचान जो इसको बोला जाता है, ये आप देख सकते हैं वीडियो में। इस प्रकार की मचान हम प्लास्टिक की रस्सी और तार और बांस की सहायता से हम बनाए हैं। ये देखिए दोस्तों, ये इतना टाइट है कि ये गिर भी नहीं सकता है। ये देखिए, और इस पे लौकी की बेल जो है ये आप वीडियो में देख सकते हैं, ये इस पर चढ़ रहा है और देखिए कितना अच्छा है। दोस्तों कोई भी बेल वाली सब्जी करने के लिए ये देखिए, सबसे पहले हम एक सिरा में बांधे हैं, ये आप वीडियो में देख सकते हैं। और इसके हम एक इस लौकी के हम एक जड़ में बांधे हैं। यहाँ पर देखिए प्लास्टिक की रस्सी है, हम वीडियो में बता रहे हैं। ये देखिए इसके जड़ में बांधे हैं और इस तरह से लपेट करके ये देखिए हम इसके एक ऊपर बांधे हैं। और ये जैसे जैसे बड़ा होगा ये पौधा, हम इसको इस तरह से लपेट देंगे। ये देखिए दोस्तों, इस प्रकार से आपका ये पौधा पूरा ऊपर चढ़ जाएगा। दोस्तों कोई भी बेलवर्गीय फसल आप लगाते हैं या कोई भी सब्जी आप लगाते हैं तो उसको पर डे विजिट करना बहुत ज़रूरी रहता है। ये देखिए दोस्तों, जैसे कि ऊपर चढ़ा बट यहाँ पे आया तो ये इसको चढ़ाने के लिए हमारा टाइम नहीं मिला और ये यहाँ से नीचे टूट चुका है। ये देखिए दोस्तों, इसको इस तरह से आप जैसे जैसे ये बड़ा होगा ये आप लपेट रहे लपेट सकते हैं ताकि ये पौधा ऊपर चढ़ जाए आसानी से। आप पर डे आप अपने खेतों में नहीं जाते हैं तो आपका पौधा ये ख़राब भी हो सकता है। ये आप वीडियो में देख सकते हैं, जैसे कि ये मेरा ख़राब हो चुका है, यहाँ से टूट चुका है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे भी है वैसा ही सेम कंडीशन, यहाँ से ये लब चुका है नीचे की तरफ।
तो दोस्तों इसको इस तरह से आप लपेट दीजिए ताकि ये ऊपर चढ़ जाए और ये पूरी तरह से मचान पर ये फैल जाए। नहीं तो आप अपने खेतों में नहीं जाएंगे तो ये आपका ये इस तरह का नुकसान हो सकता है, यहाँ से टूट सकता है यह पौधा। ये देखिए दोस्तों, ये ऊपर चढ़ रहा है आसानी से। दोस्तों हमारे वीडियो को तो देख लेते हो लेकिन हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ही भूल जाते हो यार। दोस्तों आप हमें मोटिवेट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि और वीडियो हम इस पर बना के डाल सकें और किसानों को फ़ायदा हो सके। ये देखिए दोस्तों, ये ऊपर भी चढ़ चुका है। दोस्तों ये जो मेरा पौधा है ये मात्र अभी 35 दिन का है। जी हाँ दोस्तों, 35 दिन का। और ये ऊपर भी चढ़ रहा है और कहीं कहीं पे फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो चुका है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ से ये लब रहा है नीचे की तरफ। इसको हम इस तरह से लपेट देंगे। दोस्तों खुद से कैमरा कर रहा है इस तरह, इसलिए वीडियो थोड़ा इधर उधर हो जा रहा है। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से आप चढ़ा सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये रस्सी की सहायता से ऊपर की तरफ ये चढ़ रहा है। इसको इस तरह से आप लपेट दीजिए। दोस्तों यदि आप भी कोई भी खेती करना चाहते हैं तो आप लौकी का खेती ज़रूर कीजिएगा ताकि आपको अधिक मुनाफा हो सके। और वो भी लौकी के कीजिएगा तो आप ज़मीन में नहीं बल्कि इस तरह से मचान विधि से आप करते हैं तो आपकी लौकी काफ़ी सीधी होगी, जो कि मार्केट में काफ़ी अच्छा रेट मिलेगा और सबसे पहले भी बिकेगा। दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में शेयर करना भी ना भूलिएगा। दोस्तों यदि आप भी इस तरह से मचान विधि से आप खेती करते हैं तो आपको लाखों की मुनाफा हो सकता है। मचान विधि से करने से ये फ़ायदा होता है कि आपकी फल जो होता है, लौकी जो होता है वो सीधा होगा, उसमें कोई रोग वोग नहीं लगेगा और मार्केट में इसका डिमांड भी बहुत ज़्यादा रहता है।